नमस्कार, ये है रिव्यू कॉर्नर और मैं हूं तुषार उप्रेती। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबा दीजिए बेल आइकन को ताकि आपको हमारे सारे अपडेट्स, सारे रिव्यूज़ मिलते रहें। हम सिर्फ मूवी रिव्यूज़ नहीं करते बल्कि इसके अलावा व्लॉग्स और स्पोर्ट्स पर भी चर्चा करते हैं। अब बात हम करते हैं जल्दी से उस फिल्म की जिसका हर किसी को था इंतज़ार, और फिल्म का नाम है vikram vedha। तो कैसी है ये फिल्म, क्या अच्छा है, क्या ख़राब है, क्या ये फिल्म अपनी एक्सपेक्टेशंस पे पूरी तरह से खड़ी उतर पाती है या फिर ये फिल्म कमज़ोर साबित होती है। तो मैंने ये फिल्म देखी और उसके बाद जो मेरी एक सबसे बढ़िया जो राय बनी वो ये बनी कि क्या ये फिल्म अपनी जो साउथ की जो फिल्म थी तमिल भाषा में जो बनी थी, Pushkar और Gayathri ने जिसे निर्देशित किया था, क्योंकि हिंदी में भी उन्होंने ही निर्देशित किया है इस फिल्म को, क्या उसके साथ न्याय करती है। तो इस बात का जवाब अगर फिलोसॉफिकल अंदाज में दिया जाए तो कुछ इस तरह से कहा कही जाएगी बात कि जैसे कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे की तरह नहीं होता है, ऐसे ही हर व्यक्ति की अपनी खुशबू होती है। तो Pushkar Gayathri की जो तमिल में बनी हुई फिल्म थी जिसमें मुख्य किरदार में R Madhavan और साथ में थे Vijay sethupathi, वहीं यहाँ पे R Madhavan का किरदार निभाया Saif Ali khan और Hrithik Roshan ने किया Vijay sethupathi का काम। जो काम साउथ की फिल्म में Vijay sethupathi ने कर दिखाया था वो काम कोई भी नहीं कर सकता। लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि जो काम इस हिंदी remake में Hrithik Roshan ने कर दिखाया वो काम भी कोई और नहीं कर सकता। तो दो व्यक्ति जिनकी खुशबू पूरी तरह से अलग है, उनका अंदाज अलग है, उनका किरदार को निभाने का तरीका अलग है, ये फिल्म भी पूरी तरह से यानी हिंदी फिल्म अपनी जो पूरी पृष्ठभूमि है उसमें कामयाब होती है। मैंने तमिल की फिल्म देखी थी, उसके बावजूद मैं कहूँगा कि इस हिंदी remake ने मुझे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया है, बहुत ही ज़्यादा एक्साइट किया है। तो जहाँ पे कहानी जो है वो वही है जैसे विक्रम बेताल की कहानी है, और बात यही है कि एक विक्रम है और दूसरा है बेताल यानी कि वेदा। एक है हमारे पुलिस इंस्पेक्टर जो किरदार निभाया है Saif Ali khan ने, बहुत ही सधा हुआ स्टाइलिश और ग्रेसफुल किरदार निभाया है, और उसी तरह से बिल्कुल रॉ रफ किरदार निभाया है Hrithik Roshan साहब ने। तो Hrithik Roshan की सबसे बड़ी खासियत क्या है? उनकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो जब भी पर्दे पर आते हैं तो एक किस्म का हिस्टीरिया क्रिएट हो जाता है, बिल्कुल वैसा ही जैसा एक ज़माने में अमिताभ बच्चन को बड़े पर्दे पर देख के लगता था। मेरे ख्याल से Hrithik Roshan अगर बहुत बड़ा चढ़ा के नहीं भी बोलूं तो उस स्टैंडर्ड के अपने आप में इकलौते अभिनेताओं में से एक हैं। फिल्म पूरी तरह से ग्रिप करके रखती है आपको और बैकग्राउंड स्कोर बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, जो फिल्म की कहानी के साथ आपको बहा ले जाता है, उड़ा ले जाता है। एक्शन बहुत ही अव्वल दर्जे के हैं। Saif Ali khan की डायलॉग डिलीवरी बहुत ही बढ़िया है और लगता है कि वो लखनऊ के हैं। कानपुर की भाषा, लखनऊ की भाषा, ये जो मिक्सचर है ये बहुत ही कमाल का पेश किया गया है। दूसरा, Hrithik Roshan ने जिस स्टाइलिश तरह से इस किरदार को निभाया, साथ ही अपनी एज में रहते हुए इस किरदार को निभाया, यानी कि ये जो किरदार है इसकी उम्र ज़्यादा है, दाढ़ी के बाल इसके सफ़ेद हो चुके हैं, उसके बावजूद किरदार बहुत ही ज़्यादा अच्छा, स्टाइलिश, staggering मैं कहूँगा बन पड़ा है। और जब भी वो पर्दे पर आते हैं आपका प्यार, आपकी सीटियां, आपकी तालियां बटोर ले जाते हैं। दूसरी ओर Saif Ali khan ने जिस तरह से धीरे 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 अपने इस किरदार को खोला है फिल्म की कहानी के लिहाज से, वो बेहद काबिले तारीफ है। इसके अलावा राधिका आप्टे भी हैं इस फिल्म में, जिनका रोल वैसे तो बहुत छोटा है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है और बहुत ही सही तरह से निभाया है उन्होंने। बिल्कुल ना तो अंडर प्ले किया ना ही ओवर प्ले किया है, जैसा होना चाहिए था बिल्कुल सटीक, जिसे कहते हैं बुल्सआई उनका किरदार। लेकिन एक खिलाड़ी और हैं इस फिल्म में जिन पे जिनके बारे में बात किए बिना ये फिल्म की कहानी के ऊपर जो बात हम कर रहे हैं या किरदारों की जो बात कर रहे हैं वो बात पूरी नहीं होगी, वो है शरब हाशमी। इनको आपने बहुत सारी वेब सीरीज़ में देखा होगा, बहुत सारी फिल्मों में देखा होगा और ख़ास तौर से अगर आपको ये याद रह जाते हैं इस फिल्म में तो यही बात है कि वो सारी वेब सीरीज़, वो सारी फिल्में भुला दीजिए, लेकिन इन्होंने जिस तरह से अपने आप को उस लखनवी कानपुरी ढंग में अपने आप को ढाला है और जिस तरह से वो भाषा बोली है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो कुल मिला के ये फिल्म कैसी है? कुल मिला के फिल्म बहुत ही अच्छी है, बहुत ही बढ़िया है, स्टाइलिश है और आपको दो घंटे ढाई घंटे का तकरीबन इसका वक्त है, रन टाइम है, लेकिन वो ढाई घंटे आपको पता नहीं चलते हैं। तो ये Pushkar & Gayathri ने जबकि दूसरी बार इस फिल्म को बना रहे हैं, एक तरह से remake कर रहे हैं हिंदी में, उनकी इस मामले में तारीफ करनी होगी। रोहित सराफ जो कि Hrithik Roshan के भाई बने हैं, बहुत ही छोटा सा किरदार है, बहुत ही ज़्यादा साधारण तरह से उन्होंने निभाया है, लेकिन पर्दे पर बेहद सुंदर लगते हैं, अच्छे लगते हैं और लगता है कि Hrithik Roshan के भाई हैं। दूसरा, Hrithik Roshan का चेहरा ऐसा है कि कब कौन सा भाव उस पर आएगा ये कहना बेहद मुश्किल है जब आप कहानी को इसको देख रहे होते हैं और वो इमोशंस के जो अप डाउन्स हैं जब वो उनके चेहरे पर आते हैं तो आप उनके साथ एकदम से कनेक्ट हो जाते हैं। ये इस फिल्म की खासियत है कि ये आपको अपने साथ जोड़े रखेगी, कहीं भी सूत्र टूटने नहीं देगी और मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं फिल्म ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी साबित होगी बॉक्स ऑफिस पर भी। और जिस तरह से सीटियां मैंने आज बजते हुए देखी, पीवीआर में मैंने ये फिल्म देखी और वहाँ ये सीटियां बज रही थी जिस तरह से, मुझे लग रहा था कि कहीं ना कहीं ये फिल्म एक नया इतिहास भी लिख सकती है। तो ये है रिव्यू कॉर्नर, मैं हूं तुषार उप्रेती। एक बात और मेंशन कर दूं जाते जाते, वो ये कि फिल्म के गाने कोई बहुत अच्छे नहीं हैं। एक गाना है जिसमें वो विस्की की बॉटल को लेके कुछ डांस हो रहा है, उस गाने को हम सिर्फ इसलिए बर्दाश्त करते हैं कि उसमें अपने अतरंगी तरह से अगर कोई नाच रहा है तो वो है Hrithik Roshan. तो Hrithik Roshan, Saif Ali khan बहुत ही ज़्यादा फबे हैं इस रोड में, बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे हैं, उन्होंने पूरा न्याय किया है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि हर इंसान की खुशबू एक दूसरे से अलग होती है, जैसे कि हमारे प्रिय माधवन की खुशबू अलग है, हमारे प्रिय Vijay sethupathi की खुशबू अलग है, बिल्कुल वैसे ही Hrithik Roshan और Saif Ali khan के इस रोल में खुशबू बिल्कुल अलग है, जो आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।